तो दोस्तों अगर आपका बैसेप्स का साइज इंक्रीज नहीं हो रहा और आप काफी टाइम से बैसेप्स का वर्काउट लगा रहे हैं लेकिन आपका बैसेप्स इंक्रीज नहीं हो रहा तो वो क्यों नहीं हो रहा और किस वज़े से नहीं हो रहा तो मैं आपको बताना चाह तो side position में आप देखेंगे कि मेरा biceps अच्छा कासा चोड़ा नजराता है length भी biceps की ठीक ठाग है और चोड़ाई भी ठीक है लेकिन यही biceps अगर आप सामने से देखता है कोई तो काफी पतला नजराता है तो इसका क्या reason है पूरी तरीके से आपका biceps डेवलप नहीं होता तब जागे आपको ऐसी दिक्कत आती है मैं भी यह दिक्कत काफी टाइम से face कर रहा था क्योंकि मेरा biceps काफी weak लग रहा था मुझे सामने से देखने में और मेरे को side post से अगर देखता हूँ तो अच्छा लगता है तो क्या ऐसी कमिया होती है तो आपको एक killer exercise बताऊँगा जो सारी exercise का तोड़ है एक exercise आपके पूरे biceps को अच्छी तरीके से develop करेगी आपके biceps का size increase करेगी और ये trick मैं आप लोगों के साथ share करना चाहता हूँ तो चले start करते हैं आज हमारी exercise हम गलती क्या करते हैं जब भी हम gym join करते हैं तो हम क्या करते हैं है एक exercise करते हैं जो one of the best exercise है biceps का size increase करने के लिकिन इसमें दिक्कत क्या है हम करते हैं regular barbelle curl जो regular barbelle curl है इसमें कोई दिक्कत निए बिल्कुल सही exercise है हम जब भी gym join करते हैं तो हम regular barbelle curl करते हैं कोई problem नहीं है लेकिन हम यह भूल जाते हैं कि हमारे biceps के अंदर दो मसल हैं, जो हमारी दो मेजर मसल हैं, एक हमारा long head जो बाहर की तरफ होता है, तो यह वाली exercise है, जो regular पारपल आप मारते ही, आपके long head को ट्रेन करती है, और हम सिरफ long head ही ट्रेन करते रहते हैं, जो मेरे साथ भी problem है, इसलि ब्रेकिया ही मसल होती है, इसके तर एक छोटी मसल होती है, उसे भी train करना बहुत जरूरी होता है, तो तीन मसल होती है, तो एक exercise, एक ही exercise, और आपकी जो तीनों मसल को हिट करेगी, तो कौन सी exercise है, मैं आपको भी करके दिखाऊंगा, जब भी आप biceps का workout स्टार्ट करेंगे, तो पहली exercise होगी आपकी बार्बल रॉड, आप बार्बल से पहली exercise करेंगे, तो इसमें आपको क्या करना है, तीन variations लगाने अलग-अलग, तो पहला जो variation होगा आपका, regular जो बार्बल मारते हैं, वो मारनी आपको 10 repetitions निकालने, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, 10 complete होने के बाद में आप अपनी grip wide कर देंगे, आपको wide पकड़ना है, wide पकड़ने से क्या होगा, जो आपकी short head muscle है, जो आपकी अंदर वाली muscle है short head, अब जो सारा का सारा pressure उसके उपर आएगा, तो all the way up, all the way down, all the way up, all the way down, इस तरीके से आपको इसके भी 10 repetitions निकालने, 6, 7, 8, 9, 10, 10 complete होने के बाद में, जो हमारी brachialis के अंदर जो छोटी muscle है, अब उसको train करने के लिए, हमें close grip करनी पड़ेगी, मैं अगर आपको बता दूँ, अगर आप जिग जग रोड से करेंगे, तो ज्यादा आपको easily comfortable होगा पकड़ने में, लेकिन आप इससे भी कर सकत हैं, तो मैं तो इससे मारता हूँ, तो इसके भी आपको 10 repetitions निकाल ले, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, Seriously, अगर आप 30 reps इसके अलग-अलग variations में लगाएंगे, तो biceps के अंदर बहुत अच्छी pumping आएगी, अभी मैं वर्काउट भी नहीं कर रखा है, लेकिन आपको सिरफ बताने के लिए मैंने करके दिखाया है, तो एक set के अंदर आप pumping देख सकते हैं, कि इतनी अच्छी pumping आ रह हैं, अगर आप starting में कर रहें, बहुत difficult हो जाएगा, और कम weight से start करें, पांच, साड़े साथ, और दस, आप अपने ही साफ से weight लगा सकते हैं, और अलग-अलग variations में, तीनो variations में करेंगे, और 30 reps होंगे total, one time, तो बहुत बढ़ी आपको pump बिलेगा, और overall जो आपका biceps है, जो कुछी तरीके से develop नहीं हो पाया, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मेरा सामने से, जो short head है, वो बहुत weak है, तो ये गलती मैं भी कर रहा था, तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग के साथ ये चीज़ शेयर करूँ, अगर आप इस exercise को अपने schedule के अंदर डालते हैं, तो definitely एक महिन करके बताएं कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के उपर चीए,